Hello friends, welcome back to my channel Divya help kitchen. तो आज मैं आपको बिल्कुल अलग तरीके से और बहुत ही ज़्यादा नए तरीके से गेहूँ के आटे और मलाई से कैसे हम लोग घी निकाल सकते हैं घर पे बिल्कुल इजी तरीके से वो बताऊँगी। तो आप देख सकते हैं, सबसे पहले मैंने बाउल लिया है और ये लिए मैंने मलाई। मलाई सात दिन की इकट्ठी हो रखी थी, एक हफ्ते की इकट्ठी हो रखी थी। तो आप देख सकते हैं इतनी मलाई मैंने ली है। मलाई मैंने एक बाउल के लगभग लिया, आप देख सकते हैं। और इसको मैंने फ्रिज में रखा था। फ्रिज में ये थोड़ी सी आप देख सकते हैं इस तरीके से टाइट हो चुकी है। इसको मैंने पहले पंद्रह से बीस मिनट पहले निकाल लिया था फ्रिज से। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं मैंने इतना डाल दिया है पूरी मलाई को। तो अब इसको हाथों से हाथों से अच्छी तरीके से हम लोग मिक्स करेंगे इसको और अच्छी तरीके से फेंट लेना है। और अगर आप इस ट्रिक से घी बनाएंगे मलाई से और गेहूं के आटे से तो आप बिल्कुल इजी तरीके से बना सकते हैं और आपको ज़्यादा बर्तन गंदे करने की भी यूज़ नहीं पड़ेगी, आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं फेंटते रहना है। तो पाँच से दस मिनट इसमें लग जाएंगे। और ये मलाई मैंने दूध से निकाल रखी थी। तो अभी जब तक इसको फेंटना है तब तक इसमें से दूध नहीं निकलना स्टार्ट हो जाए तब तक इसको फेंटते रहना है। बिल्कुल इसको सॉफ्ट कर लेना है डो को। और आप चाहें तो जो मलाई है उसको आप एक घंटे पहले निकाल सकते हैं फ्रिज से, उसके बाद भी ये सॉफ्ट हो जाती है। पर मैं मेरे को अभी पंद्रह मिनट ही हुए हैं, इसलिए थोड़ी सी आप देख सकते हैं मलाई थोड़ी सी इस तरीके से टाइट है क्योंकि जमी हुई है मलाई। तो इस तरीके से अच्छी तरीके से फेंट लेंगे इसको। और आप यकीन नहीं करेंगे कि इतने इजी तरीके से भी आप मलाई से घी निकाल सकते हैं घर में ही। और गेहूं के आटे से भी हम लोग निकालेंगे। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने इसको अच्छी तरीके से फेंट लिया था। तो आप साइड में देख सकते हैं इस तरीके से दूध स्टार्ट हो चुका है इसमें आना। जब ये अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो जाता है, जो इसका एक्स्ट्रा दूध होता है वो बाहर निकल जाता है, आप देख सकते हैं मलाई का। तो अब इसमें पानी डालेंगे। तो पानी इस टाइम मैंने आधा लीटर के लगभग डाला है। तो पानी को अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे, जो इसका जितना भी दूध होगा, जितना भी इसमें होगा वो निकल जाएगा, बस मलाई और मख मलाई बचेगी बस। और आप देख सकते हैं मलाई भी अब मक्खन में ट्रांसफ़र हो चुकी है पाँच से दस मिनट में अच्छी तरीके से फेंटने के बाद। तो इस तरीके से अच्छी तरीके से इसको फेंटेंगे तो आप देख सकते हैं जितना भी इसमें एक्स्ट्रा दूध था निकल चुका है। तो इस तरीके से जो पानी है वो वाइट हो चुका है। तो अच्छी तरीके से मैंने धुल लिया है। तो अब इसको एक साइड में करके जो दूध है उसको अलग रखेंगे और जो ये मैंने हम लोगों ने ये जो बनाई है मक्खन उसको अलग करेंगे। तो अब इस तरीके से आप देख सकते हैं अच्छी तरीके से ये हो चुका है। और अभी तक जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जो भी मेरी वीडियोस होंगी उनकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आएंगी। तो इस तरीके से साइड में कर लेना है। और अभी तक फेसबुक पेज भी जिन्होंने फॉलो नहीं किया फॉलो कर लीजिए। और इंस्टाग्राम पे भी आप बिल्कुल फॉलो करना बिल्कुल भी मत भूलिए। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं मैंने जो मक्खन है उसको निकाल लिया है। तो इतना मक्खन हुआ है एक हफ्ते की मलाई में। तो इस तरीके से मक्खन तो तैयार हो चुका है। तो एक बार इसको और वॉश कर लेंगे। तो जो एक्स्ट्रा दूध था उसको तो आप देख सकते हैं मैंने अलग रख लिया है। और जो ये मैंने मक्खन था उसमें भी थोड़ा सा और पानी एक्स्ट्रा ऐड करेंगे। और इसको अभी फिर से हम लोग अच्छी तरीके से इसमें जितना भी दूध एक्स्ट्रा है बचा है थोड़ा सा भी उसको भी निकाल लेंगे इस तरीके से कर कर।
इस तरीके से हो गए। जो हम लोगों का मक्खन है वो बहुत ही ज़्यादा अलग तरीके से बिल्कुल सेपरेट हो जाएगा, बस इसमें मक्खन मक्खन ही बचेगा। और अब जब घी बनाएंगे तब बिल्कुल जैसे मार्केट में होता है घी वैसा बनेगा। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं बिल्कुल प्योर घी बनकर तैयार हो चुका है। इस तरीके से मक्खन, आप मक्खन का भी यूज़ कर सकते हैं क्योंकि कुछ लोग मक्खन भी यूज़ करते हैं और कुछ लोग घी। तो मैं आपको घी भी कैसे हम लोग मक्खन से बना सकते हैं वो भी बता देती हूँ। तो मैंने जो धुल लिया था अच्छी तरीके से मक्खन को, फिर से जो मैंने पानी डाला था तो अब जो मक्खन है उसी को डाल देंगे बस इस तरीके से। तो कढ़ाई की आप देख सकते हैं, कढ़ाई में पहले ही मैंने गैस का फ्लेम भी ऑन कर दिया था। तो इस तरीके से हम लोग मिक्स करेंगे अच्छी तरीके से और ये दो से तीन मिनट में ही पक जाएगा। बस एक उबाल आने तक इसको पका लेना है। तो सबसे पहले तो इसको अच्छे तरीके से मेल्ट कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कितने इजीली हम लोग बना सकते हैं। आपको ज़्यादा टाइम ख़राब करने की भी ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा बर्तन भी गंदे नहीं होंगे इस तरीके से अगर आप बनाएंगे तो। तो अब इसमें हम लोग इस तरीके से आप देख सकते हैं मैंने एक चम्मच लिया है गेहूं का आटा, तो इसको डालेंगे। इसको डालने से इसमें बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी और जो क्वांटिटी भी है वो भी बढ़ जाएगी। आप चाहे तो दो से ढाई चम्मच का भी यूज़ कर सकते हैं गेहूं के आटे का। तो इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। पर आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि इसको आपको व्रत में यूज़ नहीं करना है घी को, क्योंकि इसमें अन्न मिल जाता है, मतलब गेहूं का आटा मिल जाता है। तो अब अच्छी तरीके से इस तरीके से मिक्स कर लेना है, आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से एक बार इसको उकाल आने तक पका लेंगे और इस तरीके से आधे किलो से ज़्यादा घी बनकर तैयार हो जाता है घर में। ये एक किलो से थोड़ा सा ही कम बनेगा, नहीं तो एक किलो के लगभग ही बनता है। इस तरीके से आप घी बनाकर तैयार करेंगे तो वो आपकी मलाई पे डिपेंड करता है, मलाई और गेहूं के आटे पे आप कितना लेना चाहते हैं। तो इस तरीके से एक उकाल आने तक इसको पका लेना है और साइड से इस तरीके से इसको आप देख सकते हैं निकालते रहना है जो चिपक रही है उसको, घी को। कितने ईजीली ये बनके तैयार हो जाता है। और गेहूं का आटा डालने से इसका कलर भी बहुत ही अच्छा आता है, बिल्कुल जैसे घी होता है उस तरीके से बिल्कुल इसका येलो कलर आएगा। तो एक बार उकाल आने तक इसको पकाएंगे। और प्लीज़ अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिए वीडियो को, और कमेंट करके ज़रूर बताइए। एक बार आप भी बनाकर इसको ज़रूर ट्राई कीजिए घी की रेसिपी को। तो एक उकाल आ चुकी है, अब गैस का फ्लेम बंद कर देना है और इसको पंद्रह मिनट ठंडा होने के बाद ही हम लोगों को डालना है। किसी भी आप बर्तन में डालना चाहते हैं या आप किसी भी डब्बे में डालना चाहते हो तो आप डाल सकते हैं। तो गैस का फ्लेम अब बंद कर देना है। तो मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। अब ये घी ज़्यादा गर्म है इसीलिए थोड़े से आप देख सकते हैं इस तरीके से बबल्स आना स्टार्ट हुए हैं। तो इस तरीके से घी बन के तैयार हो चुका है। जो इसकी गंदगी थी वो नीचे इस तरीके से जम चुकी है। तो ये मैंने लिया है जिसमें मैं बर्तन में घी डालती हूँ।
तो अब घी इस तरीके से छान कर डाल लेना है हम लोगों को। तो आप देख सकते हैं जो भी एक्स्ट्रा था इस तरीके से निकल चुका है और घी भी कितने इजीली बन के तैयार हुआ है, आप ये देख सकते हैं। तो एक बार आप इस तरीके से भी बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिए घी को मलाई से और गेहूँ के आटे से। तो इसमें केवल दो ही चीज़ों का यूज़ हुआ है, आप भी देख सकते हैं। तो अच्छी तरीके से छान लेंगे। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं आधे किलो से भी ज़्यादा, 1 किलो से थोड़ा सा एक कम होगा। और ये जो ऊपर का आप देख सकते हैं, जो मलाई का ऊपर का हम लोग घी जब हम लोग छान रहे थे तो ये था, तो आप इसको भी खा सकते हैं। गेहूँ के जब आप आटा लगाएं तब उसको भी डालकर खा सकते हैं। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं ये बन के तैयार हो चुका है। तो अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिए। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, थैंक यू.